बड़ी खबर से स्वक्त के बुलेटिन के शुरुवात कर रहे हैं और यह बड़ी खबर दो पक्षों में जगड़े के बाद जबरदस्त हंगामा देखने को मिला है परिदाबाद से स्वक्त की ये बड़ी खबर इस हंगामे में दो कार और दो मोटर साइकल को आग लगा दी गई एक पक्ष के करीब देर सौ लोगों ने दो गाड़ियों को फूख दिया साथी दो मोटर साइकल में भी तोड़ पोड़ की गई है कई दफ्तरों में भी ज़म कर तोड़ पोड़ की गई तो फरिदाबाद से स्वक्त की बड़ी खबर जहां दो बक्षों में जगड़े के बाद जबरदस्त हंगामा देखने को मिला और उपद्रवियों ने संगामे में दो कार और दो मोटर साइकल को आग को लगा ही दी साथी आसपास जो दफ्तर थे उनको भी निशान बनाया है एक्स्क्लूजिव तस्वीर है आपके टीवी स्क्रीन पर देखे किस तरीके से गाड़ियों में ये तोड़ फोड की गई है इन गाड़ियों को फूक दिया गया सवारता राजेंदर दहिया हमारे साथ जुड़ गया है रजिन जो तस्वीर हम देख पा रहे हैं इसमें साफ तोर पर उपद्रवी कई गाड़ियों को निश्वान बना रहे है पूरा मामला आखर है क्या देखें मैं आपको बता दूँगे मामला इस जियम नगर का है और यहां पर कुछ सरारती तत्वर हो जाना बाईकों में पटाके छोड़ते थे साहरन बजाते थे और कही बार जो महिलाओं के साथ अवद्र वैबार भी करते थे और कहीं न कहीं उसी का विरोध ही सामने आया है और जल्दी जो आरोपी है उनको गुरफदार करने की बात भी यहां पर कही जा रही है लेकिन साथ तोर पर अगर बात करें जिस तरीके से गुंडागर्दी एक तरह से कहें जो सरारती तत्व हैं उनकी गुंडागर्दी चरम सीमा पर है और सरे आम जो आम लोग हैं जो अपना जीवनियापन कर रहे हैं जो रोजाना लाते हैं और रोजाना खाते हैं उनको तंग करने के लिए किस तरीके से गुंडागर्दी हावी होती है यह नजारा सामने आया बिल्कुल राजींदर क्या इन लोगों की पहचान हो पाई है जो कानून को ठेंगे पर लेकर चल रहे हैं आप देखिए कि छेडखानी से मना करने पर और जिस तरीके की हरकते ये कर रहे हैं उसे मना करने पर इन लोगों की इतनी हमुमत है कि कानून को ठेंगे पर रख रहे ह गाडियों को किसी की संपती को आके हवाले कर दे रहे हैं पहचान इनकी हो पाई है क्या और कब तक कारवाई की बात कर रही है पुलिस देखे पुलिस जल्द ही आरोपियों को धर्दबोजनी की बात करें यह राकी पुलिस ने टीमों का गठन किया है और साथ तोर पुलिस का कहना कि इस तरह के गुंडा गर्दी कते बरदास नहीं की जाएगी और जो भी आरोपियों उनको एक एक करके पहचान उनकी करके और उनके खिलाब सक्त से सक्त कारवाई यहां पर आमल में लाई जाएगी चलिए राजेंदर बहुत शुक्री आपका इस तमाम जानकारी के लिए बहराल पॉलिस प्रिशासन का ये तो कहना है कि ऐसी गुंडा गर्दी को बरदाश्त नहीं किया जाएगा लेकिन इन गुंडों के अंदर खौफ कितना है पॉलिस प्रिशासन का ये भी आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं देखे किस तरीके से किसी की अपनी निजी संपती को किसी की गाड़ी को आके हवाले कर दिया गया दफ्तरों में तोड़ फोर की गई है यानि पूरे तरीके से गुंडा गर्दी हावी है फरीदाबाद में